डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 17 दिसंबर 2021 शुक्रवार यानी कि फ्राइडे के दैनिक राशिफल के बारे में। ये एक सामान्य ज्योतिषीय विश्लेषण होता है और आपकी सुविधा के लिए यह राशिफल एक दिन पहले दिया जाता है। क्या उपाय करना है हर बार की तरह वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा। राशिफल की शुरुआत से पहले एक बार 17 दिसंबर के Panchang पर नजर डाल लेते हैं। 17 दिसंबर का Panchang इस तरह से है। तिथि है चतुर्दशी शुक्ल पक्ष की, नक्षत्र है कृतिका, योग है सिद्ध, करण है गरज और वार है शुक्रवार यानी कि फ्राइडे। सूर्य उदय का टाइम होगा सेवन एट ए एम और सूर्य अस्त का टाइम होगा five twenty eight P M. अब कुछ विशेष मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। ब्रह्म मुहूर्त होगा सुबह फाइव नाइनटीन ए एम से लेकर सिक्स थर्टीन ए एम तक। अभिजीत मुहूर्त जो बहुत ही शुभ मुहूर्त होता है, इसमें कोई भी आप शुभ कार्य कर सकते हैं, उसका समय होगा इलेवन फिफ्टी सेवन ए एम से लेकर ट्वेल्व थर्टी नाइन पी एम तक। और राहु काल जिसमें कोई भी शुभ कार्य करने से बचना चाहिए, उसका समय होगा ग्यारह बज के एक दिन के यानी कि eleven A M, eleven one A M से लेकर ट्वेल्व एटीन पी एम तक। तो ये होगा राहु काल। तो अब शुरुआत करते हैं 17 दिसंबर 2021 के दैनिक राशिफल का mesh Rashi के। mesh Rashi के जातकों के लिए दिन ठीक ठाक है। फिजिकली काफ़ी स्ट्रांग फील करेंगे। वैसे भी mesh Rashi के जातक फिजिकली स्ट्रांग होते हैं। फिजिकल एनर्जी आज अच्छी रहेगी और स्टेबिलिटी भी रहेगी। आज का दिन अपनी नेगेटिव थॉट्स को, नेगेटिव एनर्जी को क्लियर करने का है। जिस भी नेगेटिविटी ने आपको घेरा हुआ है, थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे उस नेगेटिविटी से आराम से निकल जाएंगे। कोई प्रॉब्लम आपको घेरे हुए है पिछले कुछ दिनों से, तो उसका कुछ अलग सा सॉल्यूशन, क्रिएटिव सॉल्यूशन निकालने की कोशिश कीजिए। आउट ऑफ द बॉक्स सोचिए उसका सॉल्यूशन। जो चीज़ ट्राई कर रहे हैं उससे उसका हल नहीं निकल रहा तो आगे भी नहीं निकलेगा, कुछ अलग ट्राई कीजिए। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं बहुत अच्छा दिन तो नहीं दिख रहा, ज़्यादा आप का दिल नहीं करेगा काम करने का। जहाँ पे भी काम करते हैं अपने कार्य क्षेत्र में अटैच नहीं हो पाएंगे अपने काम से, इमोशनल अटैच अटैचमेंट नहीं रहेगा, प्रोफेशनल अटैचमेंट नहीं रहेगा। दिल करेगा बस समय बीते और घर वापस आ जाएं। कभी-कभी ऐसा होता है, यदि आपके काम पे बहुत नेगेटिव इफेक्ट ना पड़े तो आज छुट्टी ले लेंगे तो अच्छा रहेगा। बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। अचानक से कुछ चेंजेस आ सकते हैं जो आपको थोड़ा विचलित कर देंगे, थोड़े लॉसेस हो सकते हैं, खर्चे बढ़ सकते हैं, रिस्क बिल्कुल नहीं लेना। रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी पार्टनर्स के बीच में, एक दूसरे को समझने का बहुत ज़्यादा प्रयास करेंगे, एक दूसरे की संवेदनाओं को समझने का प्रयास करेंगे। अच्छा दिन है रिलेशनशिप के लिए। वैवाहिक जीवन के लिए भी आज का दिन अच्छा है। जिनकी रिसेंटली शादी हुई है उनसे यही कहूँगा कि अपना जो रिलेशनशिप का बेस है उसको और स्ट्रॉन्ग कीजिए, विश्वास बढ़ाइए, एक दूसरे पे ट्रस्ट करना सीखिए, एक दूसरे को समझना सीखिए यदि आपकी शादी रिसेंटली हुई है तो। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है। किसी की स्टडी के तौर पर मदद करने की कोशिश करेंगे तो आपका भी रिवीजन हो जाएगा, जिससे आगे चल के आपको ही मदद मिलेगी। हेल्थ के हिसाब से गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। लकी नंबर है नाइन, लकी कलर है डार्क ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 73%। अब चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ राशि की तरफ। आज का दिन आपका थोड़ा रिलैक्सिंग सा रिलैक्सिंग सा एटीट्यूड रहेगा, ज़्यादा काम करने का दिल नहीं करेगा, जो स्वाभाविक है, कभी-कभी नहीं करता दिल, लेकिन भाग्य आज आपका बहुत साथ देगा। हर तरफ से पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है, भद्रता आ सकती है। किसी का कुछ अच्छा किया था पिछले कुछ समय में तो उसका कुछ अच्छा रिजल्ट भी आपको मिल सकता है। आज का दिन बहुत अच्छा है, आपका रिलैक्सिंग सा एटीट्यूड रहेगा, लेकिन मैं ये कहूँगा कि थोड़े प्रयास अपने व्यक्तिगत ज़िंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में, दोनों ही में थोड़े बढ़ाएंगे तो आपको बहुत अच्छे कुछ रिजल्ट्स मिल सकते हैं, क्योंकि भाग्य बहुत अच्छा है आज आपका। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अच्छा है। अपने जो आपका प्रोफाइल है उससे अलग भी काम यदि आपको मिलता है तो उसको एक्सेप्ट कर लेंगे और आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे, और करना भी चाहिए। कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं तो आज का दिन बहुत लाभकारी होगा। बिजनेस के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ाने की ज़रूरत है अपने बिजनेस में। थोड़ा कॉन्फिडेंस शायद डगमगा गया है पिछले कुछ दिनों से, कॉन्फिडेंस वापस लाइए, बहुत चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। बाहर से संबंधित कोई बिजनेस है, इंश्योरेंस से जुड़ा कुछ बिजनेस करते हैं, कंसल्टेशन से जुड़ा कुछ बिजनेस करते हैं तो अच्छा दिन है।
रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है, बहुत रोमांटिक टाइम स्पेंड करेंगे अपने पार्टनर के साथ। कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही थी दूर हो जाएंगी। बहुत अच्छा दिन है आज रिलेशनशिप के लिए। वैवाहिक जीवन के लिए भी आज का दिन ठीक ठाक है। अपने मैरिड लाइफ में कुछ चेंजेस लाना चाहते थे, कुछ नई शुरुआत करना चाहते थे, तो उसके लिए आज का दिन उपयुक्त है, बहुत अच्छा है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा है। अपने करियर में, अपने स्टडी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए मौके मिलेंगे आपको। साथ ही में जो स्टूडेंट्स पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे थे उनको कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। हेल्थ के हिसाब से पैरों में दर्द रहेगी, टांगों में दर्द रहेगी। लकी नंबर है वन, लकी कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है 82%। चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन राशि की तरफ। आज इंटेलिजेंस का लेवल बहुत अच्छा रहेगा, नॉलेज गेन करने का दिन है, अपनी बुद्धिमत्ता का बहुत अच्छा प्रयोग कर पाएंगे। वैसे भी मिथुन राशि के जातक बहुत बुद्धिमान होते हैं। किसी चीज़ को लेकर प्रयासरत हैं, बहुत समय से उसमें प्रयास लगा रहे हैं, बहुत समय से यानी कि पिछले कुछ दिनों से, दो हफ्ते से, दस दिनों से, लेकिन उसका रिज़ल्ट अभी नहीं मिल पा रहा, तो थोड़ा उसको कंटिन्यू कीजिए, रिज़ल्ट मिल जाएगा। किसी ज्ञानी पुरुष, सत्पुरुष से मिलने का यदि आज मौका मिलता है तो उनसे कुछ सीखने की कोशिश कीजिएगा। संभावना है इस चीज़ की कि कोई आपको ज्ञानी पुरुष, महान पुरुष अब किसी भी वेश में आ सकता है। कभी-कभी कोई राह चलता भिखारी भी बहुत अच्छी सीख दे देता है। अब इस ये आप पे डिपेंड करता है कि आप अपने सेंसेस कैसे या कितने खुले रखते हैं। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, आज का दिन बहुत अच्छा नहीं है। आपका क्रिटिसिज्म हो सकता है, कुछ आप गलत कर सकते हैं जिसके कारण कुछ आपको सुनना पड़ सकता है। मान सम्मान की भी थोड़ी हानि हो सकती है, तो थोड़ा बच के रहें। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन ठीक ठाक है। सेंसेस आपके बहुत अच्छे रहेंगे, चीज़ों को समझने की क्षमता अच्छी रहेगी, लेकिन जल्दबाजी में कुछ गलत चीज़ कर सकते हैं। साथ ही में ओवर इमोशनल होकर कोई गलत निर्णय ले सकते हैं, थोड़ा संभल के रहें। रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। इमोशनल कंपैटिबिलिटी, मेंटल कंपैटिबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी। एक दूसरे की बातें समझेंगे, थॉट्स समझेंगे, अच्छा दिन है। वैवाहिक जीवन के लिए एक ही चीज़ कहूँगा कि कम्युनिकेशन पे जोर दीजिए। थोड़ा कम्युनिकेशन आज बेटर करने की कोशिश कीजिए। थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे कम्युनिकेशन ठीक करने का, चीज़ें अपने आप ठीक होती चली जाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा दिन नहीं है, काफ़ी कंफ्यूज रहेंगे, एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा रहेगी।
कोई चीज़ है जो बहुत ट्रबल कर रही है, जिसके कारण परेशान रहेंगे, तनाव में रहेंगे। हेल्थ के हिसाब से आज का दिन अच्छा है, फिजिकल हेल्थ अच्छी रहेगी। लकी नंबर है टू, लकी कलर है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है 73%। अब चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। वर्ग कुंडली में नवामसा में विष्णु योग, लक्ष्मी योग, दशांशा में भी लक्ष्मी योग बना हुआ है, तो कहीं ना कहीं से पैसा ज़रूर आएगा। अच्छा दिन है, आपकी एनर्जी भी बहुत अच्छी रहेगी, हाई एनर्जी रहेगी। लोगों के भले के बारे में सोचेंगे। यदि आपकी क्षमता हो तो उससे ऊपर बढ़कर आप लोगों का भला करना चाहेंगे। वैसे भी कर्क राशि के जातक ऐसे होते ही हैं, मातृत्व भाव बहुत होता है इनमें। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं बहुत बैलेंस्ड दिन दिख रहा है। कुछ चीज़ें यदि रिसेंटली करियर में ख़राब हो गई थी, प्रॉब्लम आ गई थी, वो भले किसी के साथ संबंध हो, कोई काम ख़राब हो गया हो, कोई काम गलत हो गया हो, वो सारी प्रॉब्लम्स आज दूर होती हुई दिख रही हैं। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है। जो भी आपकी इच्छा होगी उसको प्राप्त कर पाएंगे, ऐसी आपके अंदर क्षमता रहेगी। आज के दिन का फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा, क्योंकि जैसे मैंने बताया दशांशा में लक्ष्मी योग बना हुआ है, तो बहुत सारा पैसा अर्जित कर सकते हैं यदि प्रयास करेंगे तो। रिलेशनशिप पे चलते हैं, ज़्यादा कंट्रोलिंग मत बनिएगा। ज़्यादा अपने पार्टनर को कंट्रोल करने की कोशिश करी, अपने रिलेशनशिप में ज़्यादा डोमिनेटिंग आज हुए तो उसके कारण रिलेशनशिप में खुद ही प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा है। थोड़े अपने थॉट्स में, थिंकिंग में प्योरिटी लाइए, नेगेटिविटी दूर दूर करने की कोशिश कीजिए। जो भी आपके लाइफ पार्टनर है उनके साथ ही आपने रहना है, तो इस भाव से आगे बढ़िए और नेगेटिविटी को दूर करिए। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, बैलेंस दिन है। सोशल लाइफ को और स्टडी लाइफ को दोनों को बैलेंस करके आगे बढ़ेंगे और थोड़े अच्छे आपके कॉन्टैक्ट्स भी बनेंगे यदि थोड़ा प्रयास करते हैं तो। हेल्थ के हिसाब से दिनचर्या यदि पिछले कुछ दिनों में खराब हो गई थी तो उसका बुरा प्रभाव आज सेहत पर पड़ सकता है। लकी नंबर है फाइव, लकी कलर है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है एट्टी परसेंट। चलते हैं लियो यानी कि सिंह राशि की तरफ। आज का दिन बहुत अच्छा है, लक्ष्मी योग बना हुआ है रुद्रांशा में, दशांशा में, पैसा कहीं ना कहीं से आ सकता है, बहुत अच्छा दिन है। भाग्य साथ देगा, कई बिगड़े हुए काम बनेंगे, लेकिन आपकी व्यक्तिगत ज़िंदगी हो या प्रोफेशनल लाइफ हो या सोशल लाइफ हो, कोई ना कोई आपकी इमेज को स्पॉइल करने का, उस पर दाग लगाने का, आपको किसी की नज़रों से गिराने का, भले ही समाज की नज़रें हों या किसी पर्टिकुलर पर्सन की नज़रें हों, उसमें गिराने की कोशिश करेगा, आपकी गुडविल ख़राब करने की कोशिश करेगा। थोड़ा इस चीज़ से बच के रहें, अपने सेंसेस खुले रखें। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अच्छा है। सेल्फ एनालिसिस का दिन है, सेल्फ क्रिटिकल होइए आज, मतलब कि अपनी कमियां ढूंढने की कोशिश करेंगे तो करियर में बहुत ज़्यादा आगे जा सकते हैं। जिस इंसान को अपने कमियां पता चल गई वो बहुत आगे अपने आप निकल जाता है।
एनालिसिस से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, लॉ से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं, अच्छा दिन है। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन अच्छा है, लेकिन साहसपूर्ण निर्णय लेने पड़ेंगे। कम्युनिकेशन अपनी ठीक करनी पड़ेगी पार्टनर्स के साथ, क्लाइंट्स के साथ। जो भी बोलें एकदम क्लैरिटी के साथ बोलें। कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, ट्रैवल से जुड़ा कुछ भी बिजनेस है, अच्छा दिन है। रिलेशनशिप के हिसाब से यही कहूँगा कि चीज़ों को समय के साथ आगे बढ़ने दें, स्पेशली यदि आपका रिलेशनशिप नया नया है तो। नए नए रिलेशनशिप में कुछ बहुत ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे आज तो चीज़ें हाथ से निकल जाएंगी। वैवाहिक जीवन के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। यदि कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आपको गाइडेंस मिल सकती है, लेकिन आपको मांगनी पड़ेगी। बैठे बिठाए भाई प्रॉब्लम चल रही है घर में, किसी को पता ही नहीं है, तो कौन आपकी हेल्प करेगा? जिस पे विश्वास करते हैं उनसे थोड़ी गाइडेंस मांगी, आपके वैवाहिक जीवन में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है बहुत हद तक ठीक हो जाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है, लेकिन ओवर इमोशनल रहेंगे, जिसके कारण कुछ गलत निर्णय ले सकते हैं। हेल्थ के हिसाब से एंग्जाइटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। लकी नंबर है टू, लकी कलर है वायलेट, भाग्य प्रतिशत है 73%। चलते हैं वर्गो यानी कि कन्या राशि की तरफ। आज चीज़ों को एक्सेप्ट कीजिए जो आपके खिलाफ जा रही हैं, आपके साथ नहीं जा रही, जो आपके फेवर में नहीं जा रही, उनको एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना शुरू कर दीजिए। कुछ बुरा हुआ है रिसेंटली, उसको भी एक्सेप्ट करके आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए। देखिए लाइफ अप्स एंड डाउन से भरी होती है, कभी अच्छा होता है कभी बुरा, यही ज़िंदगी है। अपने बुरे कर्म भुगतने के लिए ही हमारा इस धरती पर जन्म हुआ है, तो उसको पार्ट ऑफ द लाइफ समझ के आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए, वरना एक ही जगह पर रुक जाएंगे। आज कुछ सीखने का मौका मिल सकता है आपको, यदि अपने सेंसेस खुले रखेंगे, कहीं से भी कुछ बहुत अच्छी सीख मिल सकती है। आज यदि आपके साथ कुछ भी गलत होता है तो उसका पूरी जिम्मेदारी आपकी अपनी होगी। कुछ भी गलत होगा आपके अपने निर्णय के कारण होगा या अपने एक्शन के कारण गलत होगा। यात्रा करते हैं तो थोड़ा ध्यान से यात्रा कीजिएगा, क्योंकि छोटे मोटे एक्सीडेंट के योग हैं। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा है, अथॉरिटी रहेगी, अपनी इंडिविजुअलिटी दिखाने का मौका मिलेगा, लेकिन सुपीरियर से सीनियर से थोड़े संबंध बिगड़ सकते हैं, थोड़ा गुस्सा आपका ज़्यादा हो सकता है कार्य क्षेत्र में। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा, सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं है, ऐसा दिल दिन जाएगा। भाई पैसा भी आया है ठीक ठाक, बिजनेस आगे भी बढ़ रहा है, लेकिन दिल नहीं लगेगा बिजनेस में, दिल कहीं और आपका रहेगा। शायद जो आप बिजनेस कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, उससे आपको इमोशनल सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही। रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है। शुक्र देवता की कृपा रहेगी तो रिलेशनशिप बहुत अच्छा रहेगा। बहुत रोमांटिक टाइम स्पेंड करेंगे, फिजिकल कंपेटेबिलिटी, इमोशनल कंपेटेबिलिटी सभी बहुत अच्छी रहेगी। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा है। इंट्यूशन लेवल आपका बहुत हाई रहेगा, तो यदि आज आपका इंट्यूशन आपको ये बता रहा है कि आपके पति या पत्नी जो भी है कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, फेथफुल नहीं है, तो शायद आपका इंट्यूशन आज सही हो। अपने इंट्यूशन पर थोड़ा यकीन करना सीखिए। स्टूडेंट्स आज किसी <clears throat> situation से निकलना चाहेंगे लेकिन निकलना नहीं, निकल नहीं पाएंगे। किसी ऐसे सिचुएशन में फंस गए हैं या फंस जाएंगे आज, जिससे निकलना थोड़ा उनके लिए मुश्किल होगा, थोड़ा तनावपूर्ण होगा। हेल्थ के हिसाब से दिन के लेटर हाफ में अचानक से तबीयत बिगड़ सकती है। आपके पति या पत्नी की तबीयत भी खराब हो सकती है। लकी नंबर है फोर, लकी कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 68%। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला राशि की तरफ। आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। हर तरफ से शुभता आपकी तरफ आती हुई दिख रही है। कोई नज़दीकी इंसान जो आपकी लाइफ में आपके काफ़ी क्लोज है, वो आपकी किसी ना किसी तरह की हेल्प कर सकता है यदि आप उनसे मांगेंगे तो। गाइडेंस भी मिल सकती है आपको। कोई चीज़ बहुत कंफ्यूज कर रही थी, किसी उपयुक्त व्यक्ति से गाइडेंस मांगते हैं तो आपको गाइडेंस आज ज़रूर मिलेगी। एक चीज़ कहूँगा कि जल्दबाजी से आज बचिएगा। अचानक से आप में एक तेज़ी आ सकती है जो शायद आपको भी पता ना चले और उस जल्दबाजी में कुछ गलत चीज़ कर सकते हैं। करियर पे चलते हैं। आज का दिन ठीक ठाक है। चीज़ें समझेंगे, समझ के उन पे एक्शन लेंगे, फ्लेक्सिबल रहेंगे, आगे बढ़ना चाहेंगे, लेकिन ओवर इमोशनल कभी-कभी हो सकते हैं, जिसके कारण कुछ गलत निर्णय भी ले सकते हैं। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है। अथॉरिटी रहेगी, विल पावर बहुत स्ट्रांग रहेगी। कोई मुश्किल कॉन्ट्रैक्ट भी मिलता है, कोई मुश्किल ऑर्डर भी आता है, उसको भी एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना चाहेंगे। शेयर मार्केट से जुड़ा कुछ काम करते हैं, एजुकेशन से जुड़ा कुछ काम करते हैं, राइटिंग पब्लिशिंग से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ कमा सकते हैं। रिलेशनशिप के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है, काफ़ी स्ट्रेसफुल दिन रहेगा, तनावपूर्ण दिन रहेगा। आपको यह लगेगा कि आपके पार्टनर आपको बहुत कंट्रोल करते हैं, जिसके कारण आप अच्छा फील नहीं करेंगे। वैवाहिक जीवन आज का बहुत अच्छा है, कोऑपरेशन रहेगा आप दोनों के बीच में। एज अ टीम पूरा दिन बिताएंगे, आपकी प्रॉब्लम्स वो हेल्प करेंगे, उनकी प्रॉब्लम्स में आप हेल्प करना चाहेंगे। बहुत अच्छा दिन है वैवाहिक जीवन के लिए। स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा अच्छा दिन नहीं है, सब कुछ छोड़ छाड़ कर भागना चाहेंगे, आज ऐसा भाव आएगा। शायद बहुत परेशान हैं, अपने आप को इस पूरे जंजाल में फंसा हुआ पा रहे हैं, तो सब कुछ छोड़ छाड़ कर भागने का आपका दिल करेगा। हेल्थ के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर और एंग्जाइटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। लकी नंबर है टू, लकी कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है 71%। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि की तरफ। आज किसी चीज़ को लेकर क्लैरिटी आ जाएगी जिस पे बहुत समय से पर्दा डाला हुआ था, कंफ्यूजन था, क्लियर नहीं हो रही थी कोई चीज़, वो व्यक्तिगत ज़िंदगी में होती है, हो सकती है या प्रोफेशनल लाइफ में भी। आज का दिन पैसे के हिसाब से बहुत अच्छा है क्योंकि वर्ग कुंडली में लक्ष्मी योग बना हुआ है, दशांशा में भी है, नवांशा में भी है।
कई रुके हुए काम भी आपके बन सकते हैं, लेकिन अपनी इच्छाओं पर, वासना पर थोड़ा कंट्रोल रखिएगा, वरना कुछ गड़बड़ कर सकते हैं। करियर पे चलते हैं, आज का दिन बहुत अच्छा है। कला से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, आर्ट फॉर्म, कोई भी आर्ट फॉर्म से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा दिन है। लेकिन थोड़ी चालाकी से बचिएगा, कोई आपके खिलाफ कुछ चालाकी कर सकता है। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन अच्छा है, अथॉरिटी रहेगी, विल पावर बहुत अच्छी रहेगी, आगे बढ़ने की ललक आप में आज बहुत अच्छी रहेगी। गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई काम रुका हुआ था, कोई आ, कहीं से परमिशन रुकी हुई थी, तो उस संबंध में कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। रिलेशनशिप के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है। मेंटल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी, मेंटल लेवल पर एक दूसरे से बहुत अच्छी तरह से कनेक्ट कर पाएंगे। बहुत अच्छा दिन है रिलेशनशिप के लिए। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि आज थोड़ा चुप रहिएगा, ज़्यादा मत बोलिएगा। ज़रूरत जितना हो उससे भी कम बोलने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आज ज़्यादा बोलेंगे तो चीज़ें अनक्लियर हो जाएंगी, मिसकम्युनिकेशन हो जाएगा और वाद विवाद होंगे। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। कंटेम्पलेशन करेंगे, चीज़ों को सोचेंगे, कैसे अपना स्टडी लाइफ को और अच्छा कर पाएँ जिससे करियर भी अच्छा हो, ये सब चीज़ें बहुत सोचेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा सोच विचार मत कीजिएगा क्योंकि उसमें शायद बहुत डीप चले जाएंगे और बाकी चीज़ों पे से ध्यान हट जाएगा। हेल्थ के हिसाब से आंखों से संबंधित प्रॉब्लम, सर से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी, स्लीप डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं। लकी नंबर है नाइन, लकी कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु राशि की तरफ। पॉजिटिव आउटलुक रहेगा आपका, हर चीज़ को लेकर एटीट्यूड बहुत पॉजिटिव रहेगा। मेंटल और फिजिकल स्ट्रेंथ दोनों ही बहुत अच्छी रहेगी। आपके दुश्मन आपको थोड़ा तंग करने की कोशिश करेंगे, व्यक्तिगत ज़िंदगी में हो या प्रोफेशनल ज़िंदगी में, सोशल लाइफ में, लेकिन आप पर भारी नहीं पड़ पाएंगे, आप ही उन पर भारी पड़ेंगे। तो उस हिसाब से आज का दिन काफ़ी अच्छा है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अपनी इंटेलिजेंस का बहुत अच्छी तरह से प्रयोग कर पाएंगे, क्योंकि आपके राशि के स्वामी बृहस्पति होते हैं, तो वैसे भी धनु राशि के जातक काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं। ये कहूँगा कि कोई मुश्किल सिचुएशन यदि आती है तो उसमें उसको थोड़ा डिप्लोमेसी से हैंडल करेंगे, कूटनीति से, हंसी मजाक से उसको सॉल्व करने की कोशिश कर देंगे तो उसमें से आराम से निकल जाएंगे, वरना वो चीज़ें थोड़ी और उलझ सकती हैं। कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, आईटी इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो अच्छा दिन है। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। लाभ अर्जित कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, मान सम्मान प्राप्त कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छा है आज का दिन बिजनेस के हिसाब से। अपने दोस्तों के साथ मिलके कोई बिजनेस करते हैं तो और भी अच्छा दिन है। रिलेशनशिप के हिसाब से भी आज का दिन बहुत पॉजिटिव दिख रहा है।
जैसा रिलेशनशिप आप चाहते थे या हैं, आपका रिलेशनशिप एट द मोमेंट उसी स्टेज पे है, उसके कारण काफ़ी सेटिस्फाइड फील करेंगे। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि यदि बहुत समय हो चुका है आपकी शादी को और आपके पार्टनर आपको फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं तो अपने भोलेपन का उनको और फ़ायदा मत उठाने दीजिए। जब तक इक्वालिटी नहीं आएगी आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में, आप खुश नहीं रहेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा दिन है। मीटिंग्स कीजिए, दोस्तों से मिलिए जो आपका सब्जेक्ट से पढ़ते हैं, को स्टूडेंट से मिलिए, उससे आपको कोई बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। हेल्थ के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम और सर में दर्द रहेगा। लकी नंबर है टू, लकी कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी थ्री परसेंट। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। आज का दिन अच्छा है, काफ़ी स्टडी रहेंगे, बैलेंस रहेंगे, एफर्ट्स हर चीज़ में पूरे करेंगे, भले ही व्यक्तिगत ज़िंदगी में हो या प्रोफेशनल लाइफ में। भले ही उसके आज आपको रिजल्ट अच्छे ना मिले, लेकिन आने वाले समय में मिलेंगे। कुछ यदि सीखने का आज मौका मिलता है तो ज़रूर सीखिएगा, वो चीज़ आने वाले समय में आपको बहुत काम आएगी। ज़रूरी नहीं कि पढ़ाई के संदर्भ में ही हो, कुछ भी सीखने को मिलता है सीखिएगा। मेडिटेशन का सहारा लीजिएगा, सुबह सुबह एकांत में आधे घंटे बैठिएगा, पूरा दिन बहुत अच्छा जाएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा है। भाग्य पूरा साथ देने वाला है कार्य क्षेत्र में। कई रुके हुए काम बन सकते हैं आपके। ट्रैवल इंडस्ट्री से जुड़ा, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से एक ही चीज़ दिखा रहा है कि आज कुछ चेंज लाइए अपने बिजनेस में। जो चेंज लाने से डर रहे थे, यदि उसको और इग्नोर किया और डिले किया तो बिजनेस के लिए घातक हो सकता है। रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। अपने पार्टनर के साथ मिलके फ्यूचर प्लानिंग करने के लिए बहुत अच्छा दिन है। जो लोग नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते थे उनके लिए भी नई संभावनाएं खुल सकती हैं। वैवाहिक जीवन के लिए यही कहूँगा कि थोड़ा कंट्रोल कीजिए अपने माइंड पे, अपने थॉट्स पे। काफ़ी इधर-उधर शायद भाग रहे हैं, जिसके कारण आप अपनी वैवाहिक जीवन पे ध्यान नहीं दे पा रहे, तो थोड़ा कंसंट्रेशन वापस लाइए। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अचानक से कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। हेल्थ के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम और बहुत तीखा खाना खाने के कारण, ऑयली खाना खाने के कारण तबीयत खराब हो सकती है। लकी नंबर है टू, लकी कलर है ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी वन परसेंट। आप चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि की तरफ। काफ़ी स्टेबिलिटी रहेगी आज, काफ़ी बैलेंस्ड दिन रहेगा। अपने दुश्मनों पे विजय पाने का पूरा सामर्थ्य रहेगा आपके अंदर, क्षमता रहेगी और उन पे विजय पा भी पाएंगे। वो भले ही आपके आंतरिक शत्रु हों या बाहरी शत्रु, कहीं से आपको हेल्प भी मिल सकती है।
घर के किसी बड़े का साथ मिल सकता है। कुछ जो प्रॉब्लम आ रही थी यदि उनसे डिस्कस करते हैं तो सॉल्यूशन मिल सकता है या वो आपकी हेल्प भी कर सकते हैं। यदि पैसे से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो अपने घर के किसी बड़े से बात कीजिए, कुछ गलत निर्णय मत ले लीजिएगा। करियर में चलते हैं, आज का दिन ठीक ठाक है, थोड़ा अनिश्चितता भरा दिन दिख रहा है, वो भी दिन के लेटर हाफ में। एक चीज़ कहूँगा कि व्यंग किसी पे मत, व्यंगात्मक बातें किसी के साथ मत कीजिएगा, किसी पे कटाक्ष के बाण मत चलाइएगा, वाणी पे थोड़ा कंट्रोल करके रखिएगा, वरना कार्य क्षेत्र में कुछ नेगेटिव रिजल्ट मिल सकते हैं। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है। अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग कर कर अपने बिजनेस के लिए कुछ बहुत अच्छा अचीव कर सकते हैं। बहुत अच्छा दिन है। एजुकेशन से जुड़ा कुछ बिजनेस है, बहुत अच्छा दिन है। रिलेशनशिप के हिसाब से एक ही चीज़ बता रहा है कि यदि कोई प्रॉब्लम आ रही थी तो उससे उबरने में, उसको ठीक करने में भाग्य आज आपका पूरा साथ देगा। जिनका रिसेंटली ब्रेकअप हुआ है कुछ दिन पहले ही, भाग्य उनको एक मौका आज दे सकता है। वैवाहिक जीवन आज का बहुत अच्छा है, हार्मनी रहेगी दोनों के बीच में। बहुत सूदिंग सा, सिंपल सा टाइम व्यतीत करेंगे एक दूसरे के साथ। बहुत अच्छा दिन है आज वैवाहिक लोगों के लिए। स्टूडेंट्स प्लानिंग बहुत अच्छी करेंगे, उसको बहुत अच्छा एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे, लेकिन प्लानिंग उनकी बहुत अच्छी रहेगी। हेल्थ के हिसाब से बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। लकी नंबर है फाइव, लकी कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन राशि की तरफ। आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। भाग्य आज आपका पूरा साथ देने वाला है। बृहस्पति देवता की आज स्पेशल कृपा रहेगी आप पे, आपके राशि के स्वामी भी हैं, इसलिए ये शुभता और बढ़ जाएगी। बहुत अच्छा दिन है आज मीन राशि के जातकों के लिए। कुछ नॉलेज गेन करने के लिए भी बहुत अच्छा दिन है। मीन राशि के जातक वैसे भी कुछ नया सीखना हमेशा चाहते हैं, तो उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। सुबह सुबह स्पिरिचुअलिटी का साथ लीजिए, थोड़ा ध्यान लगाइए, अपने इष्ट की पूजा कीजिए, कई रुकावटें आपकी आज दूर हो जाएंगी। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं ठीक ठाक दिन है। चीज़ों को समझने की कोशिश तो करेंगे, अडेप्ट भी करेंगे, फ्लेक्सिबल भी रहेंगे, लेकिन ओवर इमोशनल रहेंगे। छोटी सी बात भी किसी की चुभ जाएगी, जिसके कारण कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। बिजनेस के हिसाब से अनिश्चितता भरा दिन रहेगा। कुछ अच्छा भी होगा, कुछ बुरा भी होगा, कुछ ख़त्म भी होगा, कुछ नई शुरुआत भी हो सकती है। ज़्यादा पॉजिटिविटी की तरफ है, लेकिन थोड़ा अनिश्चितता भरा दिन रहेगा। रिलेशनशिप के हिसाब से बहुत अच्छा दिन नहीं है। पुरानी चीज़ों को याद करेंगे, पुरानी बातों को याद करेंगे, उस पर बहस करेंगे, वाद विवाद करेंगे, अपने प्रेजेंट रिलेशनशिप को पुराने रिलेशनशिप से कंपेयर करेंगे और काफ़ी वाद विवाद होंगे आपके। वैवाहिक जीवन के हिसाब से भी आज का दिन बहुत अच्छा नहीं है। यदि फ्यूचर के बारे में डिस्कशन हुआ या पास्ट के बारे में डिस्कशन हुआ तो बातें बिगड़ेंगी। तो आज जो लोग वैवाहिक हैं, प्रेजेंट में जीने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा दिन नहीं है।
चीज़ों को संभालने की कोशिश करेंगे लेकिन संभाल नहीं पाएंगे, शायद बहुत ज़्यादा बर्डन हो गया है। कई ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जो स्टडी भी करते हैं, साथ में पैसा भी कमाते हैं, घर की फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं होती। वैसे स्टूडेंट्स के लिए चीज़ें बहुत ज़्यादा हो जाएंगी संभालने के लिए और बहुत तनावपूर्ण दिन रहेगा। हेल्थ के हिसाब से जिनको अस्थमा है आज खास ध्यान दें। लकी नंबर है फोर, लकी कलर है केसरी, भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। सत्रह दिसंबर 2021 शुक्रवार के लिए उपाय आपके लिए यह है कि आपको नित्य पूजा के बाद तुलसी माता की पूजा करनी है और लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कोई कमेंट भी ज़रूर छोड़ के जाइएगा पॉजिटिव। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।